हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू माई चैनल आसिफ टेक टॉक दोस्ते इस वीडियो में मैं आज बात करने जा रहा हूं कि आप कैसे अपने नेशनल स्कॉलर्शिप अप्लिकेशन को वेरिफाई करें तो मुझे बहुत सारे मेसेज मिल रहे थे कि यह फाइनल सब्मीट कर चुका ह अब क्या करना है कैसे वेरिफाई करना है तो मैंने कुछ को रिपलाई किया है तो सोचा इस पर एक वीडियो बना देते हैं कि सब को पता चले कि कैसे आपको वेरिफाई करना है अपना नेशनल स्कॉलर्शिप फॉर्म को तो अगर अपने फाइनल सब्मीट कर चुके हैं त finally submitted please contact to your institute for verification तो अगर final submit कर चुके हैं तो आपका application जो होता है वो institute पे चला जाता है और जहां पे वहां पे institute जो है जो आपका institute है वो आपके application को verify करता है कि आप उस college के है या नहीं तो अगर वो खुद से कर देता है अपने data देखके तो ठीक है अगर नहीं करता है तो आपको ज प्रश्चिट का जो भी a scholarship office होगा या register office वहां पे आपको बोलना पड़ेगा कि आपके नस्पी जो form है उसको verify करने के लिए ठीक है तो वहां से वो अपने login ID और password से जो है login करेगा institute का जो ID होता है और वहां से आपके application को verify कर दिया जाएगा अगर verify हो जाता है तो आपको एक message मिल जाएगा उसी वक्त कि your application is verified at institute level तो उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है उसके बाद चला जाता है form जो है district level पे और state level पे जो की हो सकता है आपको message मिल जाए कि your application is verified at district level and state level respectively तो इस तरह से अपने form को verify करा सकते हैं अभी तक आपने final submit नहीं किये हैं तो प्लीज 30 से पहले आप final submit कर लें और verify जल्दी से जल्दी institute पे जाके करा लें हाँ एक बात और कि आप अगर documents के साथ जाते हैं तो ज्यादे अच्छा होगा क्योंकि documents आप लेके जाएंगे तो आपके पास एक proof रहेगा कि हां मैं इसी college का हूं तो वो सारा documents देखके आपको सब्सक्राइब कर देगा institute होप आपको यह वीडियो helpful रहा होगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें सेयर करें और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल भी सब्सक्राइब करें थैंक्यू फोर वाचिंग देस वीडियो